नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि, जय हिंद दोस्तों। आज के इस खास सेशन में आप जानने वाले हैं कि आखिर भारत क्यों Supersonic BrahMos Missiles का परीक्षण Su-30MKI से कर रहा है। क्या इसके पीछे चीन और पाकिस्तान टारगेट है और क्या ये वाकई में चीन और पाकिस्तान दोनों के लिए बुरी खबर है? तो चलिए जानते हैं। हाल ही में भारत ने Su-30MKI fighter jet से ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया और सबसे बड़ी बात यह थी कि विशेषज्ञ भी, जो डिफेंस एक्सपर्ट्स हैं, उनका भी कहना है कि ये बड़ा मील का पत्थर भी है, क्योंकि ब्रह्मोस और सुखोई की जो घातक जोड़ी है, यानी कि ये जो घातक कॉम्बिनेशन है, वो दुश्मन की आक्रामक क्षमताओं को हमेशा के लिए अक्षम बना देगा। रक्षा मंत्रालय ने भी इस बारे में जानकारी दी कि विमान से लॉन्च की गई मिसाइल ने अपने प्री प्लान यानी कि पूर्व नियोजित जो ट्रेजेक्टरी होती है, यानी कि प्रक्षेप वक्र होता है, उसका अनुसरण किया और सभी मिशन उद्देश्यों को पूरा किया। और सबसे बड़ी बात यह है कि अब इस जटिल मिसाइल प्रणाली का उत्पादन शुरू हो जाएगा और इन्हें शामिल करना शुरू कर दिया जाएगा। अब बात करते हैं ब्रह्मोस प्लस Su-30MKI की। ये परीक्षण इतना महत्वपूर्ण क्यों है जबकि भारत ऑलरेडी ये परीक्षण करता आया है? दरअसल दोस्तों, ये बात तो आपको मालूम ही है कि DRDO और रशिया के एनपीओ के द्वारा इस मिसाइल का निर्माण किया जाता है और ये दुनिया की सबसे तेज सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है और इसे भारतीय सशस्त्र बलों में शामिल किया जा चुका है। 8.4 यानी कि 8.4 मीटर वाली ब्रह्मोस की मारक क्षमता लगभग 400 किलोमीटर है और इसकी रेंज इसीलिए भी बढ़ चुकी है क्योंकि भारत अब जो मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजीम है उससे बाहर आ चुका है और ये मिसाइल 300 किलोग्राम तक का वजनी कन्वेंशनल पेलोड ले जा सकती है और ये अपने हाई प्रिसीशन और डिस्ट्रक्टिव पावर यानी कि विनाशकारी शक्ति के कारण मैक 2.8 सुपरसोनिक गति से क्रूज कर सकती है। दोस्तों, आपको बता दें कि ब्रह्मोस का जो एयर लॉन्च वर्जन है वो भूमि और नौसेना के संस्करणों के विपरीत है, क्योंकि ब्रह्मोस एरोस्पेस का जो वायु संस्करण है यानी कि एयर लॉन्च वर्जन है उसका वजन 2.5 यानी कि 2.5 टन तक कम करना पड़ा है, जबकि जो लैंड आधारित वर्जन और नौसेना संस्करण है उनका प्रत्येक का वजन 2.9 टन है। लेकिन एक बात और है, इसके लिए हमें अपने वैज्ञानिकों का धन्यवाद करना चाहिए और उनकी काबिलियत पर सैल्यूट करना चाहिए। सबसे बड़ी बात यह होती है कि भाई किसी भी फाइटर जेट में आपको मिसाइल को इंटीग्रेट करना है तो वो चुनौती होता है और इसके लिए अगर आप किसी अन्य देश के पास जाओगे तो वो काफ़ी मोटा पैसा मांगेगा, लेकिन हमारे वैज्ञानिकों ने ये काम कर दिखाया और मॉडिफिकेशन किया Su-30MKI के एयर फ्रेम में, जिसके बाद इस मिसाइल को एकीकृत यानी कि इंटीग्रेट करना आसान हो गया। इसके अलावा जो मेजर एयर फ्रेम असेंबली होती है, जो कि मिसाइल के रैमजेट इंजन का एक अभिन्न अंग है, इसे भारतीय रक्षा उद्योग के द्वारा इन हाउस विकसित किया गया था। और नॉन मेटेलिक एयरफ्रेम सेक्शन जैसे कि रैमजेट फ्यूल टैंक और न्यूमेटिक फ्यूल सप्लाई सिस्टम उनमें से हैं। और परीक्षण के दौरान डिवाइस की जो स्ट्रक्चरल इंटीग्रिटी यानी कि संरचनात्मक अखंडता और फंक्शनल कैपेबिलिटी यानी कार्यात्मक क्षमता का प्रदर्शन किया गया। और ये जो लॉन्च किया गया वो एक सिग्निफिकेंट स्टेप है ब्रह्मोस के डेवलपमेंट प्रोसेस के लिए। और इस टेस्ट की सफलता के बाद अब इस मिसाइल का यानी कि एयर लॉन्च ब्रह्मोस मिसाइल का देश के अंदर ही सीरियल प्रोडक्शन शुरू हो जाएगा। इसके अलावा भारत ने 7 दिसंबर को चांदीपुर स्थित आईटीआर से वीएलएसआर सैम यानी कि vertical launch short range surface to air missile का भी सफलतापूर्वक परीक्षण किया। भारतीय नौसेना DRDO के द्वारा डिजाइन की गई प्रणाली का उपयोग करेगी, जो कि 15 किलोमीटर की दूरी पर लक्ष्य को भेदने में सक्षम है। अब बात करते हैं एक खतरनाक कॉम्बिनेशन की, ब्रह्मोस और सुखोई 30 की। BrahMos air launch cruise missile को शामिल करने से भारतीय वायुसेना की दुश्मन के इलाकों में गहराई से हमला करने की क्षमता में सुधार हो गया है। भले ही ब्रह्मोस को भारतीय क्षेत्र में सुखोई 30 एमकेआई से लॉन्च किया गया, लेकिन अब भारतीय विमानों के पास एक बड़ी स्ट्राइक रेंज है। भविष्य की किसी भी लड़ाई के लिए ये एक महत्वपूर्ण मोड़ होगा। जितनी भी एक्टिव लड़ाइयों में पहला उद्देश्य होता है दुश्मन के महत्वपूर्ण प्रतिष्ठानों और रक्षा संपत्तियों पर हमला करना। इसके अलावा मिसाइल एक इनिशियल नेविगेशन सिस्टम और एक ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम से लैस है और विशेष रूप से आतंकवादी प्रशिक्षण शिविरों पर सटीक हमले के लिए ये 10 मीटर से कम जमीनी लक्ष्यों को भेज सकता है। ब्रह्मोस के हवाई संस्करण का अंतिम परीक्षण जुलाई 2021 में भी किया गया था। 2.5 टन की हवा से लॉन्च की गई मिसाइल की रेंज 300 किलोमीटर और अधिकतम गति 2.8 मैक है। अब ये एयर लॉन्च वर्जन की खास बात क्या है? दरअसल दोस्तों, हवा से दागी गई ब्रह्मोस, ध्यान दीजिएगा, हवा से दागी गई ब्रह्मोस मिसाइल मौजूदा जमीन से दागी गई ब्रह्मोस मिसाइल की तुलना में इसे डिटेक्ट करना दुश्मन के लिए असंभव है। यानी कि कुछ हद तक जो जमीनी संस्करण है ब्रह्मोस का वो डिटेक्ट करना आसान हो सकता है, लेकिन विमान से दागी गई इस मिसाइल का पता लगाना दुश्मन के लिए असंभव हो जाएगा। इसीलिए भूमि आधारित जो प्रणालियां हैं ब्रह्मोस की, उन्हें बिल्कुल बॉर्डर पर तैनात किया जाएगा, जबकि सुखोई 30 एमकेआई से लॉन्च की जाने वाली ब्रह्मोस मिसाइल के बेड़ों को दुश्मन की दृष्टि से दूर तैनात किया जाएगा। Indian Air Force ने जनवरी 2020 में तंजावुर में 222 टाइगर शॉक स्क्वाड्रन को कमीशन किया, जिसमें मिसाइल से लैस संशोधित सुखोई 30 एमकेआई फाइटर जेट शामिल थे और इससे सशस्त्र बलों की आक्रामक स्ट्राइक रेंज में भी वृद्धि हुई है। अब बात करते हैं कि पाकिस्तान और चीन के लिए क्या यह चिंता का विषय है। इस बारे में हम कुछ नहीं कहेंगे, बाकायदा हम जो डिफेंस एक्सपर्ट्स हैं, जो भारत के भी हैं और विदेश के भी हैं, उन्होंने क्या कह रखा है उसके बारे में बताएंगे। दरअसल न्यूजीलैंड के रक्षा विश्लेषकों का कहना है कि सुखोई 30 एमकेआई और ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल एक साथ आना इनका एक घातक संयोजन है, लेकिन जब दुनिया के सबसे सुपर मैनुअल लड़ाकू विमानों में से एक ब्रह्मोस जैसी सुपरसोनिक और सुपर विनाशकारी क्रूज मिसाइल से लैस है, तो यह दुश्मन के लिए बुरी खबर है। इसके अलावा ब्रह्मोस कॉर्प के महाप्रबंधक पीडी पाठक जी ने भी एक इंटरव्यू में बताया कि ब्रह्मोस की सटीकता इसे शहरी क्षेत्रों में सैन्य ठिकानों पर बमबारी करने में विशेष रूप से फायदेमंद बनाती है, जहां कोलेटरल डैमेज को सीमित करने की आवश्यकता होती है। भारत पहले मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजिम यानी कि एमटीसीआर की मजबूरियों के आगे घिरा हुआ था और इसने इस मिसाइल की जो ऑपरेशन सीमा थी उसे 300 किलोमीटर से कम कर इसे सीमित कर दिया था। लेकिन भारत ने पहले ही 290 किलोमीटर से 400 किलोमीटर की सीमा के साथ इसका प्रयोग करना शुरू किया था और फिर मार्च 2017 में मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया था और एमटीसीआर में भारत के शामिल होने पर अब मिसाइल की सीमा को 400 से 800 किलोमीटर तक बढ़ाना संभव है। इसके अलावा न्यूजीलैंड के रक्षा विश्लेषक कहते हैं कि ब्रह्मोस के साथ सुखोई 30 एमकेआई का एकीकरण के साथ एक दो स्क्वाड्रन पाकिस्तान के परमाणु ऊर्जा संयंत्रों सहित पाकिस्तान में जो महत्वपूर्ण केंद्र है उन्हें अक्षम बना सकता है। और यही नहीं, लाहौर के पश्चिम में Sargodha central ammunition depot, Gujranwala, Okara, Multan, Jhang और डेरा नवाब शाह में बैलिस्टिक मिसाइल बेस, रावलपिंडी में पाकिस्तानी सेना कॉर्प का मुख्यालय, पाकिस्तान का एकमात्र प्रमुख बंदरगाह और कराची में उसकी नौसेना मुख्यालय। इसके अलावा जो उसके कारखाने हैं जो टैंक और लड़ाकू विमानों का निर्माण करते हैं उनको निशाना बना सकता है। यानी कि पाकिस्तान तो टिकता नहीं है, लेकिन चाइना का क्या करे? दरअसल जो मेन चाइना है वो काफी दूर है और ऐसे में असंभव है कि चाइना के अंदर जाकर स्ट्राइक की जाए। लेकिन ऐसा नहीं है क्योंकि सेना तो वो अपनी बॉर्डर पर तो लाएगा ही। और ऐसे में जो सुखोई और ब्रह्मोस का जो कॉम्बिनेशन है वो एलएसी के पास मौजूद चीनी पीएलए के सैन्य बुनियादी ढांचों के अलावा उसकी रणनीतिक रेलवे लाइन और हवाई क्षेत्र को आसानी से तबाह कर सकता है। और दोस्तों, चाइना पहले से ब्रह्मोस मिसाइल के खिलाफ अपनी आपत्ति भी व्यक्त कर चुका है। ब्रह्मोस और सुखोई का डेडली कॉम्बिनेशन पाकिस्तानी सेना के कमान, नियंत्रण और संचार केंद्रों के अलावा उसके डैम्स, बिजली स्टेशन, रणनीतिक पुलों और उसके सभी प्रमुख बुनियादी ढांचों को नुकसान कर देगा। यही नहीं दोस्तों, ये बात भी अब सामने आ रही है कि ब्रह्मोस ने भी एक परमाणु इतला दे दी है और यह भी कहा जा रहा है कि एक फुल थ्रोटल प्री अटेम्प्टिव परमाणु हमले की ये गारंटी दे सकता है, जिसमें कि दुश्मन की जो आक्रामक क्षमताएं हैं वो पूरी तरह से नष्ट हो गई हैं और फिर भारत के लिए कोई खतरा नहीं है। तो ये डेडली कॉम्बिनेशन का आपने पूरा मैटर समझ लिया और आपने जान लिया कि बार बार परीक्षण क्यों किया जा रहा था। अब सीरियल प्रोडक्शन शुरू हो जाएगा एयर लॉन्च वर्जन का ब्रह्मोस का, तो उसके पीछे की रणनीति क्या है वो आपने अब जान ली। और क्या आपको लगता है इसके अलावा आप comment सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। मिलता हूं वीडियो के साथ, ख्याल रखिएगा अपना। जय हिंद, वंदे मातरम।